लोगसबच 9-24 में कॉंग्रिस के निता राहूल गांधी ने केरल के वाइनाड और यूपी की राइबरेली दोनों सीटों में से जीत दर्ज की है पंडियम के मताबिक राहूल के वर एक सीट से ही सांसत बने रह सकते हैं आइसे में सबसे बड़ा सवाली है कि राहूल गांधी कौन सी सीट खाली करेंगे इसा में बताई कि लोगसबा अभी तक उनका स्तीफा नहीं मिला है चिले आपको बताते हैं स्तीफे से जुड़ा नियम क्या है आर्टिकल 241 के तहट अगर कोई सदसे लोग सभा या किसी सीट से स्टीफा देना चाहता है तो उसे सदन के स्पीकर को अपने हाथ से लेकित पत्र के रूप में इसकी सूशना देनी होगी हाले कि उन्हें स्टीफे का कोई कारण बताना जरूरी नहीं है नियम के मताबिक अगर कोई सदसे अपने स्टीफा सौपता और कहता है कि यह स्टीफा स्वेक्षिक और वास्तविक है और स्पीकर को उसकी बात सही लगती है तो वो तुरंत स्टीफा स्वेकार कर सकते हैं वहीं अगर स्पीकर को स्टीफा या तो डाक से या किसी आने व्यक्ति के मादिन से मिलता है तो फिर वो पूछ ताच कर सकते हैं जबकि वो संतुष ना हो जाएं कि स्टीफा स्वेक्षिक है। अगर स्पीकर को लगता है कि स्टीफा स्वेक्षविक या सही नहीं है तो वस्टीफा स्वेकार नहीं करेंगे अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24